Stock queries के एक और वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, कुछ दिन पहले ही मैंने आप लोगों से एक टेक्सटाइल कंपनी के बारे में बात किया था जो 52 वीक हाई लगा रहा था अपना, और मैंने उसमें आप लोगों को सजेस्ट भी किया था कि आप छोटे से अमाउंट से आप बाई कर सकते हैं। पेनी स्टॉक और माइक्रो कैप कंपनियों का एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम रहता है, या तो कंटिन्यूअस अपर सर्किट लगता है या कंटिन्यूअस लोअर सर्किट लगता है। तो दोस्तों, मैंने आपको बताया था यही टेक्सटाइल कंपनी के बारे में। आप देख सकते हैं 8 दिन पहले मैंने यहाँ पर वीडियो अपलोड किया था Stock Queries के चैनल पे कि textile company United Polycab Gujarat Limited में एक साल में जो उस टाइम पर पैसा डबल किया था, और उस टाइम पर मैंने आपको जब प्राइस चल रहा था नाइन्टी सिक्स रुपीज़ के आसपास में अपना ऑल टाइम सॉरी अपना 52 वीक हाई लगा रहा था, तब मैंने आप लोगों को इसमें एंट्री लेने का सजेशन दिया था। दोस्तों, आज के डेट में आप देखेंगे कि अगर 96 के प्राइस के आसपास में अगर आपने एंट्री लिया रहा था तो आज के डेट में आपको लगभग 40 रुपया का उस पर बेनिफिट मिला रहा था, लगभग 44 रुपया के आसपास में। जब इस पर था दोस्तों, जब इस रेड कैंडल को पार करके निकल गया था तो मैंने आप लोगों को यहाँ पर बाई करने का सजेशन दिया था आज से 8 दिन पहले। और वहाँ से देखिए upper circuit, upper circuit, upper circuit किसी किसी दिन ट्रेडिंग हुआ है और लास्ट में जाकर क्लोज हो गया अपर सर्किट पे ही। आप देख सकते हैं कंटिन्यूअस आज भी 121 रुपया से निकल के सीधा जाकर 133 रुपया पर इसने क्लोज दिया है। ये अपने ऑल टाइम हाई पे है। दोस्तों, ये एक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग माइक्रो कैप है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग माइक्रो कैप है। मैं इसका आपको लोगों के साथ मैं शेयर करना चाहूँगा इसका फंडामेंटल। दोस्तों, ये यूनाइटेड पॉलीकैब है, गुजरात लिमिटेड का है, जो यार्न बनाने वाली स्पिनिंग कंपनी है। ये 15 दिसंबर का क्लोजिंग प्राइस है 133 का। आप मार्केट कैपिटलाइजेशन दे सकते हैं दो सौ उनासी करोड़ का है और 52 वीक का हाई बनाया था 133 जो आज ही के दिन का है। 52 वीक का लो बनाया था सत्रह रुपया चालीस पैसे का। स्टॉक पीई मल्टीपल ट्रेड हो रहा है उनचास पॉइंट फोर का। इंडस्ट्री का पीई जो है ट्वेंटी नाइन पॉइंट थ्री है। फेस वैल्यू इसका 10 है। लेकिन दो बेहतरीन पैरामीटर जो लॉन्ग टर्म स्टॉक सिलेक्शन के लिए यूज किया जाता है वो आर ओ सी ई जो बारह पॉइंट एट परसेंट मेंटेन है इसका, और आर ओ ई जो एट्टीन पॉइंट सेवन परसेंट का ये मेंटेन करके रखा हुआ है। डेप्ट टू इक्विटी देखेंगे कंपेयर टू मार्केट प्राइस थोड़ा सा है इस पर, लेकिन इतनी बड़ी कोई चीज़ नहीं है। ई पी एस देखेंगे टू पॉइंट सेवन जीरो है। लेकिन ये माइक्रो कैप की कंपनियां इसी तरह की होती है, ये इसी तरह का इनका स्टार्टिंग फंडामेंटल रहता है, लेकिन धीरे धीरे ये ग्रो करती है। 5 इयर्स का प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे तो 55% का है और सेल्स ग्रोथ देखेंगे तो 75.6% का है। प्रमोटर होल्डिंग भी इसमें बहुत अच्छा है, 45.5% का है। और दोस्तों, अगर हम पिछले 3 साल का ये देखें रिटर्न, या आपको मैं दिखाऊं यहाँ पर रिटर्न अगर देखेंगे ये 3 साल का, ये देखिए दोस्तों, तो ये देखिए 27 दिसंबर 2019 को इसकी प्राइस था दो रुपया अंठावन पैसा।
यहाँ पर देखिए, और वहाँ से कॉन्स्टेंटली अपसाइड में मूव करते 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 आज के डेट में देखिए कहाँ तक गया, 133 पर क्लोज हुआ है। तो जस्ट इमेजिन कीजिए कि मान लीजिए किसी एक बंदे ने एक हज़ार रुपया भी लगाया रहा था 27 दिसंबर 2019 को, ठीक है, वन के सिर्फ लगाया रहा था, तो आज के डेट में उसका रिटर्न कितना परसेंट मिलता, यानी उसका पैसा कितना गुना हो गया रहता, पैसा उसका एक हज़ार का कितना मिलता अगर आज के डेट में अगर वो बेचता। यही लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के लिए होता है और इसलिए बोला जाता है माइक्रो कैप वो स्टॉक है या पेनी स्टॉक वो है जिसके अंदर पोटेंशियल है कि आपको एक वेल्थ क्रिएट करके दे सकता है, लेकिन ये साथ में रिस्की भी है। ठीक है, कोई जरूरी नहीं था कि वन के इतना चलता ही, लेकिन अगर चला तो इतना बड़ा अमाउंट बनाकर दे सकता है आपको, पैसे को 100 गुना, 150 गुना, 200 गुना कर सकता है, और नहीं चले तो उतना ही पैसा आपका लॉस भी कर सकता है या 5 साल, 10 साल, 15 साल तक वेट भी करा सकता है। दोस्तों ये एक माइक्रो कैप का दिक्कत होता है। अब मैं आपको इसके चार्ट पे, सॉरी, इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे लेके आया हूँ। United Polyfab Gujarat Ltd जो इस तरह का यार्न बनाता है, ठीक है, ये धागा देख रहे हैं, धागा इस तरह का यार्न बनाता है, कॉटन यार्न, टाइल यार्न इस तरह का बनाता है और मार्केट में इसका सेल करता है। प्रोडक्शन यूनिट है इनका अपना, यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है, कितनी सारी ईयर ऑफ एक्सपीरियंस इनका दिखा रहा है, ठीक है, मीटर प्रोडक्शन है, इंस्टॉल्ड स्पिनल है इनका। तो इस तरह का इनका प्रोडक्शन है, छोटी सी कंपनी है, यार्न बनाने की कंपनी है। और जब आप प्रोडक्ट में जाएंगे आप तो देख सकते हैं हर तरह की फैब्रिक, कॉटन यहाँ पर दिखा दिया इन लोगों ने, कॉटन यार्न बनाता है, डाइड फैब्रिक बनाता है, ग्रे फैब्रिक और डेनिम, जिससे डेनिम का पैंट शर्ट वगैरह बनता है, जैकेट वगैरह बनता है, उसके लिए भी ये लोग यार्न बनाते हैं दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि ये एनालिसिस आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आए।